पाज साथ चुड़ने के लिए इसके बाद हंगामे को देखते हुए अनिश्यतकाल के लिए युनिवर्सिटी को बंद करने का फैसला जिला परशासन ले लिया है पूरा मामला हॉस्टल में B8 की एक दिव्यांग चात्रा की सुसाइट के बाद से शुरू हुआ था युनिवर्सिटी प्रबंदन पर तमाम आरोप लगाते हुए चात्रों में जोड़दार प्रदोशन किया था साथ ये अध्यापक परपितारना के आरोप भी चात्रों ने मढ़े थे तो चात्रा की सुसाइट के बाद युनिवर्सिटी में गुमवाल मचा हुआ है और लगातार बाचित हुई है युनिवर्सिटी प्रशासन के बीच चात्रों के बीच लेकिन किसी तरह की कोई सहमती नहीं बन पाई या बताए जा रहा है कि चात्रबास को बंद कर दिया जाएगा प्रशासन की तरह सी ओडर है शबाब हमारे साथ जोड़ गए है शबाब क्या जानकार यह से लेकर चात्रा के सोसाइट की उचिस्तरिय जाच कराने की मांग कर रहे हैं और इसको ले करके पिछले कई दिनों से ज हंगामा चल रहा था लेकिन आखिरकार युनिवर्सिटी को फिलहाल साइन्डाई कर दिया गया है या कि ऑनिशितकाल के लिए बंद कर दिया गया है चादर हमारे साथ हैं क्या इशू है आपके किन बिंदूओं को लेकर कि आप लोग परदशन करें अब इस छात्रा की मौत के बाद से लगतार आप लोग परदशन कर रहे हैं रोड जाम की थी आप लोगों ने क्या प्रमुक बिंदू है क्या वी सी से वारता हुई अब तो यूश्टी भी अनिश्चितकाल के लिए बन कर दी गई है आप लोगों को भी कल तक होस्टल खाली क करने के आदेश दे दिए गए लिए हम लोग का अगर दमन किया जा रहा है इनुश्टी पर सासन द्वारा तो यह दमन संभू नहीं होगा क्योंकि हम लोग भी अगर किसी चीज़ की एक वह है जितना दबाव दिया जाएगा उसकी प्रत्क्रिया भी डबल लिए सहमती किस कमेटि की जाएज की बात कर रहे हैं कि जो कूल परबंधन इसको मानने के लिए तयार महीं हो रहा इसलिए आप लोग डटे हुए में नहीं कारे हमारा सरा खाना पीना दाल जो भी तो कल तक हॉस्टल खाली करना है अब क्या करेंगे इसा कैसे होगा हम लोग तो धरने वे बाठे हुए हैं और यह असी मित काली प्रिस नहीं होगा अगर प्रिशासन यह कहता है व हुए आप लोगो उसे सीधने इस निस निकल सबर्दा है लेकिन इस सब्यक्ता उपने भाले और अब अब जारए कमीटीः अंदर कि धी बनारा। हम लोग की मांग है SIT बनाई जाए पहली बात तो इस देट से स्लिसले में दूसरी मांगे हमारी और भी है डिवियंगों के साथ जो गलत वेवहर होता है उसको लेकर हमारी मांगे हैं इसके अलावा हमारी मांगे हैं कि हम जो चात्रों को भैक लगती थी उसके बारे में है कि एक दो दो नंबर से बैक लगा दिया जाता है इसके लाव मारस अब कल अब होस्टल भी बंद कर दिया जाएगा उनको बाहर निकाल दिया जाएगा अगर जोड जबर्दस्ती इनके साथ की जाती है तो फिर क्या करेंगे साथ करके डो घंटे कर दिया गया है उसको संभोह निया बताइए अब कल बोल रहे हैं कि आप लोगों को होस्टल खाली करना है अगर फिर यह जोड जब जबरस्ति करेंगे तब क्या करेंगे ची सर मैं होस्टल तो ऐसे नहीं खाली कर सकता हूँ हाँ अगर इनको जब जस्ति खाली करवाना तो हम लोग उपर गुजर से होशल खाली करा सकते हैं क्योंकि मैं कोई अबैद इसमें नहीं करूंगा ना कोई तोड़ पोड़ करूंगा और कल जो है टीचर हमारे शात्रों को मारे भी ठीक है और सी से भी क्रण की साइटी से जाज करा जानी चाहिए क्योंकि डेड़ लॉक लगातार बना हुआ है आट बार मीटिंग में चात्रों यूनिवर्सिटी प्रशासन की तरफ से लेकिन कोई फैसला निकल कर सामने आया चात्रों की बात तो हमने सुन ली यूनिवर्सिटी क्या कह रहा प बच्चे वहाँ पढ़ें लेकिन बच्चे अपनी जित के आगे अड़े हुए हैं वो सीधे तोर पर बच्चों पर ही आरोफ लगा रहे हैं लेकिन चात्र इस बात को कहते हैं कि अगर हमारी मांगे जो यूनिवर्सिटी प्रशासन नहीं सुनेगा तो पिर हम किसके पास ज पर बच्चे अगर यहां से अगर उनकी सुनवारी महीं होती है तो फिर आगे भी जाएंगे क्या वो बिल्कुल देखिए अब छात्रों के सामने कोई रास्ता नहीं बचा है यूनिवर्सिटी में हॉस्टल की लाइट काट दी गई है पानी बंद कर दिया गया है शौचाला के लिए दिक्कते हैं खाने पीने की मेस्स बंद हो गई है तो अब छात्रों के सामने विकल्प तो बहुत कम है लेकिन चात्र इस बात को साफतार से कह रहे हैं कि हम जो हैं वो इस जगह से बिल्कुल भी हटने को तयार नहीं है और हम लोग जो होगा वो देखा जाएगा क्योंकि अब इससे ज्यादा बुरा इस तर क्या हो सकता है और इसी पर बात्चेत इसी पूरे मामले पर बेरे से योगिया नामिका ने मंत्री योगेंद्र यादव जी से भी बात की है जरा सुनते हैं क्या कहा उन्हों ने सब्सक्राइब करना किसी बात करना किसी बात करना किसी समस्ता का समाधा नहीं हो सकता सब टेबिल पर बात करने चाहिए मैं चातर शक्ति इसे भी अन्रोथ करूँगा और वहां के प्रशासन से भी कि बिल बैट के बात करें टेवल पर समस्ता का निकलता है लेकिन यूवर्स्टी को निस्ट काल के लिए बंद कर दिया गया है लेकिन मंत्री जी की ओड़ से कहना है कि टेबल पर बैटके बाचीत होगे जो समस्या को सुझा जा सकेगा और आम कैसी निजेटी लखनव तो योगेंद्र उपाध्याएक।